देखिए, सबसे पहले यहाँ पे मैं न्यू प्रोजेक्ट में क्लिक करूँगा और उसके बाद में मैं लोकेशन यहाँ से सेट करूँगा। मुझे डेस्कटॉप लोकेशन चाहिए तो मैं यहाँ से सबको हटा दे रहा हूँ। उसके बाद हम जाते हैं यहाँ से यूज़र में, फिर यहाँ और यहाँ हमको मिलेगा डेस्कटॉप। उसके बाद में यहाँ पे मैं एक न्यू फोल्डर क्रिएट कर दे रहा हूँ। जैसे कि आज हम लोग एनिमेशन देखेंगे तो यहाँ मैं लिख देता हूँ एनिमेट इस फोल्डर का नाम, और create folder and then create and edit में क्लिक कर देता हूँ। देखिए अभी हम लोग यहाँ टू डी में जाएंगे, ठीक है। और उसके बाद मैं एक चीज़ और दिखा दूँ, जैसे कि मैं कुछ इमेजेस लेना चाहता हूँ तो यहाँ से मैं ये इमेजेस ले रहा हूँ। तो यहाँ मैं सेलेक्ट करता हूँ ये इमेजेस को, यहाँ से मैं कॉपी कर रहा हूँ एंड then desktop में जा रहा हूँ। यहाँ पे हमारा एक फ़ोल्डर होगा एनिमेट नाम का, इसके अंदर मैं एक फ़ोल्डर और बना लेता हूँ एसेट्स नाम का, और इसके अंदर में मैं ये सारा इमेजेस को पेस्ट कर दे रहा हूँ। और उसके बाद वापस हम लोग आ गए यहाँ पे। तो देखिए यहाँ पे एसेट्स वाला फोल्डर हम लोग को दिख रहा है जिसमें हमारा इमेजेस है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे मैं टू डी सीन में क्लिक कर रहा हूँ और यहाँ पे मैं एक मेन सीन बनाऊँगा, ठीक है। और इस मेन सीन को मैं यहाँ पे सेव कर दे रहा हूँ। उसके बाद हम लोगों को और सीन चाहिए तो यहाँ पे प्लस बटन है, यहाँ पे अगर आप क्लिक करेंगे तो नया सीन आएगा। और अब इस सीन में हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे मैं देखिए नोट्स डालना चाहता हूँ तो मैं यहाँ क्लिक कर रहा हूँ और यहाँ पे मुझे नोट्स जो चाहिए वो चाहिए काइनामेटिक बॉडी टू डी, तो मैं इसको ले लूँगा और फिर यहाँ पे मैं क्रिएट में क्लिक करूँगा, ठीक है। और इसका नाम जो है वो मैं रख दूँगा P L A Y E R, player Player S E N C scene रख देता हूँ, चलिए ठीक है। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे कि इसमें मेरे को चाइल्ड और चाहिए, तो ऐड चाइल्ड नोड में मैं जाऊंगा और फिर यहाँ पे मेरे को एक कोलिशन चाहिए तो मैं ले लेता हूँ कोलिशन बॉडी कहाँ गया, कोलिशन शेप टू डी, ये ले ये, ये ले लेता हूँ। और इसमें मेरे को इस ए, और एक नोड चाहिए, इसका चाइल्ड नोड, और ये चाहिए आपका स्प्राइट, Animated Sptite चाहिए। देखिए नॉर्मली हम लोग स्प्राइट लेते थे, इसमें हम लोग क्या लेंगे, Animated Sptite, ठीक है। तो यहाँ पे मैं क्लिक कर रहा हूँ और यहाँ क्रिएट में मैं क्लिक कर दे रहा हूँ, आ गया। अभी ये जो रहेगा Animated Sptite ये बीच में रहेगा, देखिए ऐसे करके। और ये जो कोलिजन टू डी शेप है, इसके लिए हम लोग को यहाँ पे एक तो शेप लेना होता है, तो यहाँ जाएंगे हम लोग और यहाँ पे new capsule shape two D में ले ले रहा हूँ, ठीक है ना। तो यहाँ पे अगर देखेंगे आप तो देखिए आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पे एक आ गया होगा, ठीक है ना। तो उसके बाद में अब हम लोग एक मिनट एक मिनट कहाँ गया कहाँ गया, यहीं है, ठीक है। उसके बाद में अब हम लोग Animated Sptite में जाएंगे और यहाँ पे देखिए आपको दिख रहा होगा यहाँ पे फ्रेम है, तो यहाँ पे इस फ्रेम में हम लोग जाएंगे और न्यू स्प्राइट फ्रेम में क्लिक कर देंगे। उसके बाद फिर इस पे मैं क्लिक करूँगा तो देखिए यहाँ पे इस तरह का एनिमेशन और एनिमेशन फ्रेम हम लोग को दिखेगा। जैसे यहाँ डिफ़ॉल्ट लिखा हुआ है तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ S T A Y stay, पहला एनिमेशन का नाम हमारा रहेगा। और इसमें stay dot P N G वाला जो फोटो है उसको मैं ले आऊँगा इस तरह से, ठीक है। अब यहाँ पे मेरा जो कोलिशन शेप है उसको देखिए मैं ठीक कर देता हूँ, जैसे यहाँ से थोड़ा मेरे को बढ़ाना होगा इसको, ठीक है, और थोड़ा से नीचे कर लेते हैं हम लोग इसको, ठीक है, इतना चलेगा। और फिर से कहाँ गया, यहाँ, हम्म, ठीक है, यहाँ एनिमेशन में मैं क्लिक करता हूँ, ये आ गया हम लोग फिर से यहाँ पे। उसके बाद में फिर ये जो न्यू है ना, यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा और यहाँ पे दूसरा एनिमेशन का नाम यहाँ हम लोग देंगे। यहाँ पे मैं दे देता हूँ walk, W A L K walk. और फिर मैं क्या करूँगा, यहाँ पे दो पी एन जी, दो फोटो है, देखिए वाक एक वन है और वाक एक टू है, इसको हम लोग यहाँ पे ले लेंगे, ठीक है, इस तरह से। उसके बाद में फिर मैं एक एनिमेशन और लूँगा, यहाँ पे जाऊँगा और यहाँ पे इसका नाम मैं रख दूँगा J U M P jump, ठीक है। और यहाँ पे एक jump dot P N G है, इसको मैं यहाँ डाल दूँगा, ठीक है। ये सब होने के बाद अब यहाँ पे देखिए एनिमेशन में यहाँ पे जंप सेलेक्टेड है, तो इस जगह में हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे हम लोग स्टे को सेलेक्ट कर लेंगे। मतलब जब एट the time first होगा वो सेलेक्टेड रहेगा, ये रहेगा आपका स्टे वाला। और साथ ही साथ और क्या करना है, ये जो प्लेइंग रहेगा ये ऑन, इसको हम लोग चेक बॉक्स कर देंगे, ऑन कर देंगे, ठीक है ना। इतना हम लोग को यहाँ पे करना होगा। और उसके बाद अब हम लोग क्या करने वाले हैं कि एक सीन और हम लोग क्रिएट करेंगे और यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ और ये जो रहेगा ये स्टैटिक बॉडी चाहिए मेरे को फ्लोर बनाने के लिए, तो यहाँ पे मैं स्टैटिक बॉडी टू डी ले रहा हूँ। ये स्टैटिक बॉडी टू डी आ गया और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ F L double O R floor. उसके बाद यहाँ पे भी हम लोग को एक नोड चाहिए, चाइल्ड नोड तो ले लेते हैं। यहाँ पे मैं सी ओ एल एल यहाँ पे ये ले लूँगा कोलिशन शेप, और उसके बाद फिर right click add child node, और यहाँ पे भी एक स्प्राइट चाहिए तो मैं यहाँ पे सिर्फ स्प्राइट लूँगा, ठीक है ना। और इसको हम लोग नीचे कर देंगे, ये ऊपर रहेगा हमारा। एंड then यहाँ पे ये जो स्प्राइट है तो ले लेंगे। कॉल्यूशन शेप में एक बार पहले स्प्राइट ले आते हैं। तो यहाँ पे देखिए जो बाय डिफ़ॉल्ट है ना आइकन, क्योंकि मैंने कोई स्प्राइट के लिए यहाँ पे आइकन लिया नहीं है, तो इसको मैं यहाँ से उठाऊंगा और यहाँ जो टेक्सचर है यहाँ पे डाल दूंगा। तो देखिए यहाँ पे मेरा एक आ गया स्प्राइट। अब इसको मैं थोड़ा सा बड़ा करना चाहता हूँ तो यहाँ पे, यहाँ पे इसको मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ, देखिए ये सेलेक्ट टूल को, और उसके बाद मैं इसको पकड़ के कुछ इस तरह से भी ड्रैग कर सकता हूँ। तो मैं इस तरह से इसको ड्रैग कर देता हूँ, यही मेरा फ्लोर का काम करेगा। ट्रांसफॉर्म में जाते हैं और यहाँ पे एक्स जीरो और ये पोजीशन जो है इसका, और ये जीरो कर देते हैं, तो अब ये ठीक तरह से हो गया। उसके बाद में इसको हम लोग सेव कर देंगे। सेव करने से पहले एक मिनट, एक मिनट, यहाँ पे ये जो कॉलिशन है ना, तो ये नीचे रहेगा स्प्राइट, नहीं नहीं ठीक है ठीक है, कोलिशन में आएंगे और कोलिशन में आने के बाद में यहाँ जाएंगे और यहाँ पे new rectangle two D shape ले लेंगे और इसको भी इस, इस इसको थोड़ा पीछे इसका साइज में हम लोग बना देते हैं। ओके, अब उसके बाद यहाँ जाते हैं हम लोग सेव सीन करते हैं, फ्लोर का नाम से इसको हम लोग सेव कर देंगे। फिर ये यहाँ पे प्लेयर वाला जो है इसको भी हम लोगों ने सेव नहीं किया था, इसको भी हम लोग यहाँ जाएंगे और प्लेयर सीन नाम से इसको सेव कर देंगे हम लोग।
ठीक है। और उसके बाद में फिर हम लोग मेन वाला में आएंगे और मेन वाला में आने के बाद यहाँ पे देखिए मैं क्या कर रहा हूँ, ये जो फ्लोर है हमारा फ्लोर सीन, इसको मैं लेके आ रहा हूँ यहाँ पे, इसको फ़िलहाल मैं यहाँ रख दे रहा हूँ। और उसके बाद में फिर यहाँ पे मेरा प्लेयर सीन जो है इसको भी मैं लेके आ रहा हूँ और ये प्लेयर सीन को फ़िलहाल मैं यहाँ रख दे रहा हूँ, ठीक है। और एक चीज़ देखिए यहाँ पे प्लेयर सीन फ्लोर, ये चीज़ ऐसे नहीं होगा, ये बाहर ही रहेगा, ठीक है, ऐसे रहेगा, है ना। तो ये आपका आ गया प्लेयर सीन। देखिए इसका चाइल्ड नहीं रहेगा, फ्लोर का चाइल्ड हो गया था ना, तो वैसा नहीं होना चाहिए था। अब यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे कि इसमें हमको स्क्रिप्ट चाहिए एक कोडिंग के लिए। तो यहाँ पे देखिए स्क्रिप्ट, देखिए यहाँ पे क्या सेलेक्ट है, प्लेयर सीन सेलेक्टेड है। और प्लेयर सीन सेलेक्टेड होते हुए यहाँ स्क्रिप्ट में मैं जा रहा हूँ और न्यू स्क्रिप्ट में मैं क्लिक कर रहा हूँ और क्रिएट कर रहा हूँ। अब यहाँ पे स्क्रिप्टिंग का काम होगा, कोडिंग का काम होगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे हम लोग कोडिंग करेंगे। तो यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट ये सारा जो है मैं यहाँ से हटा दे रहा हूँ। और हटाने के बाद में सबसे पहले मैं यहाँ पे एक वेरिएबल डिक्लेयर करूँगा। वेरिएबल का नाम मैं दे देता हूँ वेक्टर, ए सॉरी वेलोसिटी, वेलोसिटी। और इसका जो डाटा टाइप है वो रहेगा इस प्रकार से वेक्टर, ये प्री डिफाइन है, देखिए वेक्टर टू, और यहाँ पे दो वैल्यू मैं पास कर रहा हूँ, एक आपका जीरो कॉमा जीरो, ठीक है। उसके बाद में फिर हम लोग एक फंक्शन लेंगे, तो यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ function F U N C function underscore underscore sorry underscore और उसके बाद में फिजिक्स प्रोसेस डेल्टा, ये फंक्शन हम लोग लेने वाले हैं। अब ये फंक्शन लेने के बाद में हम लोग क्या करने वाले हैं कि कुछ की प्रेस करेंगे जिससे कि कैरेक्टर हमारा मूव करेगा। तो की को हम लोग डिफाइन नहीं किए हैं, तो उस की को डिफाइन करने के लिए प्रोजेक्ट में जाएंगे, प्रोजेक्ट सेटिंग में जाएंगे, इनपुट मैप में जाएंगे और यहाँ पे हम लोग लिखेंगे। तो यहाँ मैं लिख रहा हूँ move underscore L E F T left, और उसके बाद में यहाँ पे मैं क्लिक कर रहा हूँ और फिर की में मैं क्लिक कर रहा हूँ और यहाँ पे लेफ़्ट क्लिक में क्लिक में प्रेस कर रहा हूँ और ओके कर दे रहा हूँ। उसके बाद फिर मैं यहाँ जा रहा हूँ और यहाँ लिख रहा हूँ मूव अंडर स्कोर लेफ़्ट हो गया, अब right R I G S T right, और उसके बाद फिर मैं इंटर मार रहा हूँ, उसके बाद मूव राइट है, फिर मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ, की में जा रहा हूँ और इस टाइम मैं राइट वाला की प्रेस कर रहा हूँ और इंटर मार रहा हूँ, सॉरी ओके बटन दबाना हम लोग को, है ना।
तो एक बार मैं फिर से चेक कर लेता हूँ, यहाँ पे लेफ़्ट आ गया, यहाँ पे राइट आ गया, है ना। और एक हम लोगों की सेट करना है J U M P jump के लिए। तो जंप में मैं स्पेस लूँगा, तो यहाँ पे मैं क्लिक कर रहा हूँ, यहाँ पे क्लिक और उसके बाद स्पेस बटन और ओके हो गया। अब इसका काम ख़त्म हो गया, इसको हम लोग क्लोज़ कर देते हैं, वापस यहाँ पे आ जाते हैं। अब यहाँ पे मैं बोलूँगा इफ़, और उसके बाद में फिर यहाँ पे इसको थोड़ा बड़ा कर लेते हैं हम लोग, ठीक है ना। और अब मैं यहाँ पे देखिए बोलूँगा if input, ठीक है, डॉट is action pressed, ठीक है। इसका मतलब होता है जब बटन प्रेस होगा। अब यहाँ बताना होगा कौन सा बटन, तो यहाँ पे मैं मूव राइट बटन बोल रहा हूँ, मतलब राइट बटन, राइट एरो की जब प्रेस होता है तब हम लोग क्या करेंगे कि ऊपर में जो वेलोसिटी डॉट एक्स है, ठीक है, क्या है वेलोसिटी जो हम लोग लिए थे ना, तो उससे मेरे को एक्स और वाई दो वैल्यू मिलेगा, है ना। तो यहाँ पे मैं वेलोसिटी डॉट एक्स ले रहा हूँ, तो velo velocity dot x is equal to मैं मान लीजिए कि यहाँ पे यहाँ पे मैं 180 लिख देता हूँ, ठीक है ना। बस मैं इतने लिख रहा हूँ। और इतना लिखने के बाद में अगर मैं यहाँ जाऊँ, इसको सेव कर दूँ पहले, सेव ऑल सीन में मैं यहाँ क्लिक कर दे रहा हूँ, और उसके बाद में अगर मैं इसको प्ले करूँ, यहाँ मेन सीन को ही मैं प्ले करता हूँ, देखिए मेन सीन प्रेस है। और अगर मैं राइट बटन प्रेस करता हूँ तो ऐसे तो यहाँ कुछ भी नहीं हो रहा है, ठीक है ना। यहाँ पे देखिए कुछ हो नहीं रहा है। एक बार मैं आपको फिर से दिखा दूँ, यहाँ पे हम लोगों ने बोला था मूव, ठीक है। एक काम करते हैं, यहाँ पे अगर मैं पी प्रिंट लिखूँ, प्रिंट, और इसके अंदर में मैं लिखूँ key key is P R E S S press, ठीक है। और उसके बाद मैं फिर से यहाँ जाऊँ और इसको प्ले करूँ, और अभी अगर मैं की को प्रेस कर रहा हूँ, राइट की को, तो देखिए की इज़ प्रेस यहाँ पे मैसेज दिखा रहा है, मतलब ये काम हो रहा है हमारा, प्रोग्राम में कोई गलती नहीं है हमारा, ठीक है। अब ऐसा क्या हो रहा है कि ये मूव नहीं हो रहा है, तो इसको पहले मैं हटा देता हूँ और वापस से मैं यहाँ आता हूँ। यहाँ पे एक फंक्शन हम लोग और लेंगे, यहाँ हम लोग लिखेंगे वेलोसिटी, ठीक है, और उसके बाद इक्वल टू एंड then मैं यहाँ पे लिखूँगा मूव और मूव एंड स्लाइड, ठीक है, और मूव एंड स्लाइड उसके बाद में यहाँ पे मैं लिख दूँगा वेलोसिटी, ठीक है। और उसके बाद में अभी एक बार हम लोग फिर से इसको रन करते हैं और फिर से मैं एक बार राइट की, देखिए अभी ये चल रहा है और चल रहा है क्या, चलते हुए ही जा रहा है, ये रुक ही नहीं रहा, ये अन ऑन अन मतलब नॉन स्टॉप ये चलते ही हुए जा रहा है, ठीक है। तो अब इसको भी कंट्रोल करना पड़ेगा कि वो रुक जाए कुछ देर जाके, तो उसके लिए क्या करना होगा, तब हम लोग को यहाँ पे फिर से एक फंक्शन कॉल करना होगा, velocity dot x equal to function का नाम है एल ई आर पी लैप, और इसके अंदर में हम लोगों को तीन पैरामीटर पास करना होगा। एक हम लोग यहाँ पे पास करेंगे वेलोसिटी डॉट एक्स, मतलब एक्स कोऑर्डिनेट का जो वैल्यू होगा, और उसके बाद में फिर यहाँ हम लोग बोलेंगे ज़ीरो, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे वेट दिया जाता है, तो मैं यहाँ पे ज़ीरो पॉइंट टू दे दूँ, that means ये परसेंटेज है, ठीक है ना। और अगर अभी मैं इसको रन करूँ तो अगर मैं यहाँ पे देखिए राइट प्रेस कर रहा हूँ तो एक ही बार वो जा रहा है, देखिए वो चलते हुए नहीं जा रहा है, ठीक है ना। तो आपको ये समझ में आया होगा कि ये दो फंक्शन हम लोग यहाँ पे क्यों यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पे जो 180 मैं यहाँ दे रहा हूँ, इसके लिए मैं क्या करूँगा, ऊपर में मैं एक वेरिएबल बना लूँगा, कांस्टेंट वेरिएबल, यहाँ पे C O N S T const, और वेरिएबल का नाम मैं दे दूँगा S P double E D speed equal to one eighty, ठीक है। और उसके बाद उस या उस वेरिएबल को मैं यहाँ लिख दूंगा, तो बात तो एक ही हुआ कि इसका वैल्यू आपका कितना रहेगा, 180 रहेगा, ठीक है। अब इसी प्रकार से यहाँ पे मैं और एक चीज़ करने वाला हूँ, यहाँ मैं एल if use कर रहा हूँ। अगर मान लीजिए कि अगर वो बटन नहीं प्रेस होता है तो मैं यहाँ बोलता हूँ dot is action is pressed, ठीक है। और यहाँ पे हम लोग बोलेंगे कि अगर लेफ़्ट बटन प्रेस होता है, ठीक है, अगर लेफ़्ट बटन प्रेस होता है तो यहाँ पे वेलोसिटी डॉट एक्स जो रहेगा equal to minus S P E D speed कर देने के लिए, ठीक है ना। तो अगर मैं फिर से इसको एक बार रन करूं तो देखिए जब मैं इसको यहाँ पे प्रेस कर रहा हूँ तो इस तरह से जा रहा है, जब मैं यहाँ प्रेस करूँगा तो इस तरह से आ रहा है। मतलब जब मैं राइट एरो प्रेस कर रहा हूँ तो ये राइट साइड जाएगा, जब मैं लेफ़्ट एरो प्रेस करूँगा तो ये लेफ़्ट साइड जाएगा, ठीक है। अब एक काम हम लोग और करने वाले हैं कि जो एनिमेशन है ना वो भी करना है हम लोग को, है ना। तो उसके लिए क्या करना होगा, देखिए जब राइट बटन प्रेस मतलब राइट एरो कोई प्रेस करता है, at time at that time हम लोग स्प्राइट को सेलेक्ट करेंगे। तो स्प्राइट का नाम क्या है, तो उसके लिए कोई टेंशन नहीं है। हम लोग क्या करेंगे, शिफ्ट और डॉलर साइन अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ ना तो यहाँ पे मेरे को स्प्राइट सब का नाम पता चल जाता है। तो देखिए Animated Sptite नाम है, तो मैं इसको सेलेक्ट कर ले रहा हूँ और फिर डॉट, और इसके बाद में एक फंक्शन आता है प्ले फंक्शन, इसको हम लोग लेंगे। और अभी हम लोग वॉक वाला जो हमारा एनिमेशन है हम लोगों ने बनाया है उसको हम लोग यहाँ दे देंगे। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ डब्ल्यू ए एल के वॉक, ठीक है। और उसके बाद में अगर मैं इसको एक बार प्ले करूँ और उसके बाद राइट बटन दबाऊँ तो देखिए अब ये वॉक हो रहा है, मगर ये वॉक होते जा रहा है, है ना। तो जब हम लोग प्रेस नहीं करेंगे तब ये वॉक नहीं होना चाहिए, हम लोगों को कुछ इस प्रकार से करना होगा। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे कि यहाँ पे हम लोग एल्स वाला पार्ट लेंगे, एल्स, और एल्स में हम लोग क्या बोलेंगे, ये एनिमेटेड जो है इसको हम लोग सेलेक्ट करेंगे पहले और डॉट, उसके बाद प्ले, और इसके अंदर में हम लोग एस टी वाला, एस टी वाई स्टे वाला एनिमेशन दे देंगे जिसमें सिंगल है जो स्टार्टिंग था, है ना। तो यहाँ पे क्या हुआ, कुछ एरर है लग रहा है, एक मिनट, स्ट्रीट डॉट प्ले और एस टी वाई स्टे। ठीक है, एक बार हम लोग इसको प्ले करके देखते हैं। तो देखिए जब मैं क्लिक कर रहा हूँ तभी ये चल रहा है, है ना, ये प्ले हो रहा नहीं है, ठीक है। एल्स वाला पार्ट में, एल्स वाला पार्ट में हम लोग क्या दे दिए थे, स्टे दे दिए थे इसके कारणवश, ठीक है। अब हम लोग का क्या बच गया, अब हम लोगों को यहाँ से इसको कॉपी करना है और then यहाँ पे हम लोग इसको पेस्ट कर देंगे। और जब हम लोग लेफ़्ट क्लिक करेंगे ना तब भी ये वॉक होना चाहिए, मगर अब हम लोग क्या चाहते हैं कि उसका जो डायरेक्शन है ना वो भी चेंज हो, तो हम लोग क्या करेंगे, फ्लिप करवा देंगे। तो उसके लिए क्या होगा कि जब हम लोग राइट वाला क्लिक करेंगे तब हम लोग ये एनिमेशन वाला स्पीड को सेलेक्ट करेंगे एंड then यहाँ पे हम लोग डॉट लिखेंगे और उसके बाद में जो फ्लिप रहेगा हमारा फ्लिप अंडरस्कोर एच, इसको हम लोग कर देंगे फॉल्स, एफ ठीक है। और इसी चीज़ को यहाँ पे हम लोग क्या कर देंगे, यहाँ पे dollar sign then animated sptite dot, फिर यहाँ पे आपका flip underscore H horizontal equal to यहाँ पे हम लोग कर देंगे true, T R U E true, ठीक है। और अभी अगर मैं इसको रन करूं तो देखिए अब ये देखिए ऐसे जा रहा है, और जब यहाँ करेंगे तो अब ये ऐसे जा रहा है, देखिए देखिए, ठीक है। अब रह गया जंप करवाना है हम लोगों को, ठीक है। तो उसके लिए यहाँ पे मैं दो वेरिएबल देखिए पहले डिक्लेयर कर रहा हूँ, ठीक है ना। ये यहाँ पे मैं C O N S T const G R, वो गलत जगह मैं लिख दे रहा हूँ, कॉन्स्ट, और यहाँ पे G R A V I T Y gravity equal to यहाँ पे मैं दे दे रहा हूँ थर्टी फाइव, और उसके बाद फिर एक वेरिएबल मैं यहाँ पे डिक्लेयर कर रहा हूँ J U M P jump F O R C force, और इसका वैल्यू जो है वो मैं दे दे रहा हूँ minus one one zero zero, ठीक है। उसके बाद में अब जंप जो होगा वो हम लोग किसके थ्रू करवाएंगे, स्पेस के थ्रू करवाएंगे। तो यहाँ पे हम लोग क्या करने वाले हैं, यहाँ मैं देखिए इंटर मार रहा हूँ और यहाँ पे फिर मैं if condition दूंगा और यहाँ पे इनपुट लूँगा और फिर यहाँ पे मैं बोलूँगा कि is action just press, क्या लूँगा मैं, जस्ट प्रेस लूँगा इसमें, ठीक है। और उसके बाद मैं जंप वाला लूँगा एंड then यहाँ पे मैं लिखूँगा velocity, velocity dot y equal to velocity dot y equal to velocity dot y plus यहाँ पे जो ग्रेविटी का वैल्यू होगा वो बढ़ते हुए जाएगा, ठीक है ना। तो अगर अभी मैं इसको एक बार रन करूं तो ये नीचे जाना चाहिए था, ये नीचे नहीं गया है, ठीक है। यहाँ पे एक प्रॉब्लम है, ये चीज़ जो हम लोग यहाँ पे लिखे हैं, ये वाला यहाँ पे नहीं होगा, ये चीज़ हम लोग यहाँ पे बाहर देंगे, यहाँ पे दूँगा मैं, ठीक है। और इसके अंदर में हम लोग कुछ और करेंगे, एक बार मैं दिखा देता हूँ आपको प्ले करके। हम्म, यहाँ पे हम लोग छोड़ दिए थे इसीलिए एरर दिखा रहा है, कोई बात नहीं है। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, यहाँ पे मेरे को लिखना होगा आपका वेलोसिटी डॉट वाई। ध्यान से देखिए, velocity dot Y equal to यहाँ पे हम लोग कर देंगे jump force, J U M P jump force. मतलब क्या होगा कि वाई एक्सिस का जंप फोर्स कितना है यहाँ पे, ये जितना है ये क्या होगा, माइनस होगा, ठीक है ना। अभी अगर मैं इसको रन करूँ, एक मिनट, ये काट, ठीक है, एक बार मैं इसको स्पेस दबाओ तो काम नहीं कर रहा, इसको काटने दीजिए मुझको, ठीक है। और एक बार मैं फिर से इसको रन करता हूँ, ठीक है। देखिए अब ये यहाँ फ्लोर में आ गया है क्योंकि ये नीचे गिर रहा था, और अभी हम लोग अगर दबाएंगे तो देखिए जंप हो रहा है, देखिए ऐसे, और हमारा ये चल भी रहा है, ठीक है ना, जंप भी हो रहा है और चल भी रहा है, ठीक है। और एक बार मैं फिर समझा दूं, हल्का सा मिस्टेक हो गया था जो यहाँ पे एक्चुअली में देखिए ये बाहर होगा, ये बाहर होगा तो क्या हो रहा है कि वेलोसिटी डॉट वाई, वाई का जो वैल्यू रहेगा वो क्या होगा, बढ़ते रह रहा है। यहाँ पे देखिए जितना बार ये लूप हो रहा है ना उतना बार उसमें पैंतीस ऐड हो जा रहा है और ये नीचे ग्रेविटी हमारा नीचे जा रहा है, ठीक है। और ये वाला क्या कर रहा है, जंप फोर्स में माइनस वैल्यू हो जा रहा है तो ये उसको ऊपर का तरफ ले जा रहा है जिससे वो जंप हो रहा है, ठीक है। अब एक चीज़ और है कि यहाँ पे हम लोग को एनिमेशन भी दिखाना है, जंप हो रहा है तो दोनों पैर जो है उसका पोजीशन थोड़ा चेंज होना चाहिए। जैसे अभी जंप हो रहा है तो देखिए सीधा सीधा ही इमेज जा रहा है, देखिए, ठीक है ना। तो हम लोग क्या करेंगे कि यहाँ पे एनिमेशन देना है तो उसके लिए काम करना होगा, इसको हम लोग को इफ़ के अंदर रखना होगा। तो सबसे पहले तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे इफ़ लिखेंगे और उसके बाद यहाँ हम लोग बोलेंगे नॉट, और फिर यहाँ पे एक फंक्शन आता है is on floor, मतलब अगर वो फ्लोर में नहीं है तब, जब वो फ्लोर में नहीं है तब हम लोग यहाँ पे उसका स्प्राइट, एनिमेशन स्प्राइट को सेलेक्ट करेंगे और डॉट प्ले डॉट प्ले, और यहाँ पे हम लोग जो जंप वाला बनाए थे ना एनिमेशन, उसको हम लोग यहाँ दे देंगे, J U M P jump. और इसको भी इसके अंदर में अगर मैं रख दूँ और उसके बाद अगर मैं इसको रन करूँ, ठीक है, मगर देखिए ये तो हो रहा है, मगर एक्चुअली में ये फ्लोर में अभी है नहीं, ठीक है। ये इसका पोजीशन तो वैसे ही है, एक बार हम लोग चेंज करते हैं ये वाला चीज़ तो। तो इसको बाहर रखना पड़ेगा हम लोग को। और उसके बाद अगर मैं ट्राई करूँ तो दिक्कत है कहाँ पे, देखिए यहाँ पे हम लोगों को एक पैरामीटर और पास करना था। यहाँ पे, यहाँ पे हम लोग को लिखना होगा velocity, V E sorry sorry vector, not velocity, vector two dot up, ठीक है ना। और इसको लिखने के बाद दोबारा से अगर हम इसको रन करेंगे, मगर यहाँ पे इसको मैं, ठीक है, इसको अभी ऐसे रहने देते हैं, एक बार हम लोग इसको रन करते हैं, ठीक है। अभी ये आ गया, ये चल रहा अपना, इधर भी चल रहा, और ये जंप हो रहा है, और जंप होने समय देखिए इसका पैर भी जा रहा है, एनिमेशन हो रहा है, मतलब अब सारा चीज़ जो है वो सही से काम कर रहा है। तो इसको थोड़ा से और हम लोग इंटरेस्टिंग बना के देख लेते हैं। यहाँ मेन सीन में चलते हैं, और यहाँ मेन सीन में तो आ गए हम लोग, यहाँ टू डी में आ जाते हैं, और यहाँ पे, यहाँ पे ये जो फ्लोर है ना, तो यहाँ पे मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ, और फिर नहीं तो यहाँ पे एक काम करते ना, यहीं से ले आते फ्लोर, वेर is floor, यहाँ पे फ्लोर है ना, इसको पकड़ते यहाँ डाल देते। अब फ्लोर के अंदर फ्लोर नहीं चाहिए मेरे को, तो मैं इसको पकड़ूंगा, नीचे ले आऊँगा, ऊपर ले जाते हैं, ठीक है ना। फ्लोर के पास फ्लोर आ गया, और उसके बाद फिर हम लोग इसको एक बार रन करते हैं। उसके बाद में यहाँ पे हम लोग जाते हैं, ठीक है। देखिए तो देखिए गिर गया मेरा ये, ठीक है। तो I hope कि आप सब आज का वीडियो जो है एंजॉय किए होंगे, आप सबको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो, कुछ सीखने को मिला हो, तो मेरे इस वीडियो को लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।